हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और आज मैं चिकन की रेसिपी लेकर आई हूँ बिल्कुल देसी स्टाइल में, बिना सूखे मसाले डाले ही आज मैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक किलो चिकन। चिकन को अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ प्याज। तो प्याज मैंने यहाँ पे देखिए पाँच से छः लिया है और इसे इस तरह से काट लेंगे बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में। चलिए चलते हैं गैस की तरफ जहाँ हम चिकन को बनाएंगे। तो गैस में एक कढ़ाई रख देंगे और उसमें डालेंगे करीब 40 ग्राम तेल। और उसके बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ दालचीनी का टुकड़ा और थोड़ी सी जीरा, और इसे हम चटकने देंगे। और दो तेज़पत्ते को तोड़ के डाल रही हूँ मैं। उसके बाद हम प्याज को डाल देंगे जो हमने अभी काट के रखी है। तो चलिए प्याज को पहले हम अच्छे से भून लेते हैं और प्याज को भूनने में हमें करीब चार पाँच मिनट का टाइम लग जाएगा। तो देखिए यहाँ पे प्याज अच्छे से भुन चुका है, इससे ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। इसके बाद हमें धुली हुई चिकन इसमें डाल देनी है। इस चिकन को मैं एक अलग तरीके से बना रही हूँ, बिल्कुल देसी स्टाइल में। आपने चिकन कई तरह से खाई होगी, लेकिन इस तरह से शायद नहीं बना के खाई होगी, तो एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चिकन को हम दो तीन मिनट के लिए भूनेंगे। मीडियम फ्लेम में इसे हम चलाएंगे, ऐसे ही बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे। तब तक हम अपने मसाले तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो गांठ लहसुन को छील कर लिया है, इसे हम मिक्सी के जार में डाल देंगे। आप चाहे तो इन सभी को सिलबट्टे में भी पीस सकते हैं। डेढ़ चम्मच जीरा डालेंगे, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च मैं डाल रही हूँ और एक बड़ा टमाटर को काट कर मैंने डाल दिया है, इसका बीज निकाल के। पाँच छः यहाँ पर हरी मिर्च हम डाल रहे हैं, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल दीजिएगा। दो इंच अदरक का टुकड़ा भी यहाँ पे मैं डाल रही हूँ। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पीस लिया है और देखिए इस तरह से हमें पीस लेना है। ये बहुत ही टेस्टी मसाला हमारा तैयार हो गया चिकन के लिए। तो चलिए अब चलते हैं चिकन के पास फिर से। यहाँ पे हमने करीब तीन चार मिनट के लिए अच्छे से भून लिया है। उसके बाद अब मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और हल्दी का पाउडर। एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर मैं यहाँ डाल दे रही हूँ। उसके बाद इसे हम चलाएंगे। जैसे आप नमक डालेंगे चिकन में थोड़ा सा पानी रिलीज करेगा, तो इस पानी को थोड़ा सा सूखने देंगे। तो यहाँ पे जब पानी अच्छे से सूख जाए तब मैं इसमें डालूँगी मसाले। तो जो हमने पीस के रखी है वही मसाला इसमें यूज़ करना है, ड्राई मसाले नहीं डालने हैं। मसाले डालने के बाद हम जार को भी अच्छे से धो के डाल देंगे ताकि थोड़े से भी मसाले वेस्ट ना हो। और अब हम मसाले को तब तक भूनेंगे जब तक इसमें तेल छोड़ ना दे और अच्छे से मसाले भून ना जाए। और हमारे जो चिकन है वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लग रही है देखने में और बहुत ही अच्छे से भुन रही है। आप इस तरह से चिकन बनाएंगे तो यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। तो देखिए इस तरह से आपको भूनना है मीडियम फ्लेम में। और अभी मैं एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दे रही हूँ।
इससे कलर बहुत अच्छा आएगा, तीखा बिल्कुल भी नहीं लगेगा, लेकिन कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। इसे भी इसी में मिक्स कर देंगे। चिकन अच्छे से भुन चुका है और मसालों ने अच्छे से तेल को छोड़ दिया है, मतलब मसाले अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पे मैं एक छोटी चम्मच चिकन मसाला डाल रही हूँ। ये डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालिए, वरना ऐसे ही ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। चिकन मसाला को थोड़ा सा मिक्स कर देंगे और अपने हिसाब से जितना आप ग्रेवी पसंद करते हैं उतना आप इसमें पानी डाल दीजिए। मैं यहाँ पे सिर्फ आधा गिलास ही पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे हमें करीब तीन चार मिनट के लिए और उबलने देना है। तो चलिए इसे हम तीन चार मिनट के लिए पकने देते हैं, उसके बाद हम सर्व करेंगे। तो तीन चार मिनट अच्छे से पक चुका है और लीजिए हमारा बहुत ही लाजवाब चिकन बनके तैयार है। और इसका जो रंगत है आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा खूबसूरत है। मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखाती हूँ कितना ज़्यादा अच्छे से पका है, ये देखिए। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी और पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और इसे ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।